तो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं यहां पे आपको बताने वाला हूं bank of india में डीबीटी या तो एनपीसीआई कैसे लिंक कर सकते हो, यानी कि दोस्तों आधार कार्ड को बैंक खाता के साथ कैसे आप लिंक कर सकते हो अगर आपका भी यहाँ पे bank of india में अकाउंट है तो। इस वीडियो में पूरी जानकारी बताने वाला हूँ डीबीटी लिंक करने का, तो वीडियो को आखिरी तक बने रहना। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटे से रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि जैसे ही कोई भी नया वीडियो अपलोड करूं तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको देखने को मिल जाएगा, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूं, जैसे दोस्तों डीबीटी या तो एनपीसीआई, जैसे दोस्तों आप सभी को पता है सरकारी वाला कोई भी पैसा आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र किया जाता है तो दोस्तों वो डीबीटी के माध्यम से बैंक खाते में ट्रांसफ़र किया जाता है, यानी कि आधार में जो भी बैंक खाता लिंक रहता है उसी में पैसा आता है। आधार बेस्ड पेमेंट यानी कि डीबीटी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र से आपका बैंक खाते में ट्रांसफ़र किया जाता है। ऐसे में दोस्तों आपके आधार कार्ड के साथ बैंक खाता लिंक नहीं रहता है तो आपका पैसा आपके बैंक खाते में नहीं आता है, इसलिए दोस्तों आपको डीबीटी या तो npci लिंक करना जरूरी है। तो चलिए बात करते हैं कि आपको bank of india में डीबीटी कैसे लिंक किया जाता है। उसके लिए सबसे पहले अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दोस्तों सर्च वाला ऑप्शन आ जाता है। सर्च वाला ऑप्शन पे आपको लिख देना है N P C I dot O R G dot in. इस वाला वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, डायरेक्टली आप लिंक पे क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ सकते हो। अब दोस्तों स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहीं पे आप एक ऑप्शन आ जाता है, देखते हो कंज्यूमर लिखा हुआ है, आपको इसी कंज्यूमर बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन खुल जाएगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है भारत आधार सीडिंग इनेबल लिखा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों इस पर क्लिक करोगे थोड़ा सा यहाँ पे आपको वेट करना है, npci dbt वाला ऑफिशियल वेबसाइट खुल के आ जाएगा इस टाइप से। जैसे दोस्तों यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना है, इस टाइप से ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पे आपको टाइमर चलने लगेगा। आपका टाइम आठ मिनट का समय दिया जाता है, तो आठ मिनट के अंदर में ही आपको इस फॉर्म को फिलअप कर देना है। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे बोला जा रहा है इंटर आधार नंबर, आपके पास जो भी आधार नंबर लिंक है या तो आधार नंबर जो भी है तो यहाँ पे आधार नंबर भर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दो ऑप्शन आता है, रिक्वेस्ट फॉर आधार, यानी कि दोस्तों पहला है कि आपको लिंक करने के लिए डीबीटी यानी कि सीडिंग अगर लिंक करना चाहते हो तो इस पर क्लिक करना। अगर दोस्तों ऑलरेडी पहले से आपका सीडिंग है bank of india तो डी सीडिंग करना चाहते हो, हटाना चाहते हो तो यहाँ पे नीचे वाला पे क्लिक कर देना। लेकिन दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ लिंक करने का तरीका, तो आपको यहाँ पे सीडिंग बटन पे ऊपर वाले पे क्लिक करना। यहाँ से आपको सिलेक्ट बैंक दिख रहा है, तो आप कौन सा बैंक में लिंक करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको लिख देना है bank of india, यानी कि बैंक यहाँ पे लिख देते हैं बी ए एन के बैंक of India. जैसे यहाँ पे दोस्तों bank of india आ चुका है इस टाइप से। उसके बाद दोस्तों अगर आपका पहले से कोई भी लिंक नहीं है तो आपको फ्रेश पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों फ्रेश पे क्लिक करना है। अगर दोस्तों सेम बैंक अगर रहते हो दूसरे ब्रांच में तो दूसरे नंबर में क्लिक करना। यहाँ पे दोस्तों अगर दूसरे बैंक में ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो तीसरे नंबर में, लेकिन फ्रेश यहाँ पे क्लिक करना क्योंकि bank of india में करने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दोस्तों अकाउंट नंबर को आपको डाल देना है, जो भी बैंक को आप डीबीटी या तो आधार सीडिंग करना चाहते हो उसको दोबारा से यहाँ पे अकाउंट नंबर को डाल देना है bank of india वाला। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे टिक ऑप्शन आ जाता है, इस टिक बॉक्स को टिक कर देना है इस टाइप से। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है, फिर से यहाँ पे एक टिक करने का बॉक्स आ जाएगा, इसको आपको टिक कर देना है इस टाइप से। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कैप्चर कोड दिया गया है, कैप्चर कोड को इस बॉक्स में भर देना है। उसके बाद प्रोसीड बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों प्रोसीड बटन पे क्लिक करोगे तो दोस्तों आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है तो उस पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी डालने के बाद आपका रिक्वेस्ट सबमिट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों 24 घंटे के अंदर में आपका यहाँ पे डीबीटी या तो एनपीसीआई आपके बैंक खाता में bank of india में लिंक हो जाएगा। तो इस टाइप से दोस्तों आप इजी तरीके से ऑनलाइन ओटीपी के माध्यम से bank of india में dbt लिंक कर सकते हो। I hope दोस्तों अगर मेरे द्वारा बताया गया थोड़े से भी वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना और इसी टाइप से टाइम टू टाइम अपडेट पाने के लिए इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।